आईफोन की बैटरी से परेशान हो चुके हो, replace कराने का सोच रहे हो, तो कुछ चीज़ें आपको चेक कर लेनी चाहिए। अगर ये चीज़ें आपके आईफोन में हो रही है तो फिर आप इसकी बैटरी को चेंज करा सकते हो। तो आइए देखते हैं कौन सी चीज़ें आपके आईफोन में आपको चेक कर लेनी है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन हर कोई ना सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। तो सबसे पहली एंड बेसिक चीज जो आपको चेक करनी है that is आपके आईफोन के सेटिंग्स में आपको जाना है एंड वहां पे अगर आपको कोई सर्विस मैसेज मिला है तो उसका मतलब ये है कि वो बैटरी का टाइम खत्म हो चुका है एंड अब आपको उसको replace करा लेना चाहिए। लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं कि ये सर्विस मैसेज का मतलब ये नहीं कि कोई सेफ्टी इशू है। तो इस सर्विस मैसेज का मतलब ये नहीं कि आपको बैटरी चेंज करा ही लेनी चाहिए। अगर आप रुकना चाहते हो, अभी कोई खर्चा नहीं करना चाहते हो, कुछ देर और यूज कर सकते हो। तो हाँ, आपके आईफोन में आपको परफॉर्मेंस इश्यूज देखने को मिल सकते हैं एंड बैटरी चेंज करने से थोड़ा इंप्रूव हो सकता है, लेकिन अगर आपको अभी नहीं करना है तो आप कुछ देर और वेट कर सकते हो। अब कब तक आपको वेट करना है, आइए देखते हैं बाकी की पॉइंट्स। अब नेक्स्ट, अगर आपका आईफोन स्वोलन हो चुका है, that is bulging हो रही है उसकी बैटरी में, तो फिर तो आपको बिल्कुल कोई भी चांस लेना नहीं चाहिए। इमीडिएटली आपको उसकी बैटरी चेंज करा लेनी चाहिए, क्योंकि अगर ऐसे में आप बैटरी चेंज नहीं करोगे तो इन that case उसकी स्क्रीन भी टूट सकती है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली ऐसे आईफोन को यूज करना और भी ज्यादा डेंजरस हो सकता है। अब नेक्स्ट चीज जो आपको चेक कर लें that is क्या आपका आईफोन रैंडमली शटडाउन हो जा रहा है, that is sixty percent battery दिख रही है एंड एकदम ही नेक्स्ट मोमेंट वो आईफोन शटडाउन हो जा रहा है, या फिर आपके आईफोन की बैटरी से फॉर एग्जांपल फिफ्टी परसेंट पे एंड सडनली एक ही सेकंड में या एक ही मिनट में ट्वेंटी परसेंट पे आ जाता है। तो अगर ये सडन ड्रॉप्स होते हैं या फिर सडनली या रैंडमली शटडाउन हो जा रहा है तो फिर इसका मतलब ये है कि आपके आईफोन की बैटरी अगर आप replace करा लोगे तो आपको ये दिक्कत भी नहीं आएगी, आपका परफॉर्मेंस भी इंप्रूव हो जाएगा। नेक्स्ट चीज, अगर आपका आईफोन चार्ज होल्ड नहीं कर रहा है, दैट इज फॉर एग्जांपल आपने हंड्रेड परसेंट पे उसको चार्ज किया एंड इमीडिएटली वो ड्रेन होती रहती है, दैट इज आपको फुल आउटपुट नहीं मिल रहा है हंड्रेड परसेंट का, तो हो सकता है कि उसकी बैटरी खराब हो चुकी है and in that case again आपको बैटरी replace करा लेनी चाहिए। नेक्स्ट, आपके आईफोन को आप चार्ज कर रहे हो लेकिन वो हंड्रेड परसेंट तक चार्ज नहीं हो रहा है, तो उसका मतलब ये भी निकल सकता है कि वो बैटरी खराब है, लेकिन इसके सिवाय और भी कुछ रीजंस हो सकते हैं, जैसे कि वो केबल डैमेज हो या फिर उसका चार्जर डैमेज हो, या फिर कितनी बार लोग ऑप्टिमाइज बैटरी चार्जिंग का जो फंक्शन है वो ठीक से समझ नहीं पाते हैं, या फिर ये भी हो सकता है कि आईफोन ओवर हीट होने से बचने के लिए उसकी चार्जिंग अस्सी परसेंट के बाद स्टॉप कर लेता है एंड ऐसे में सेटिंग्स में जाके आपको चेक कर लेना है। तो अगर बाकी के रीजंस की वजह से आपकी बैटरी हंड्रेड परसेंट तक चार्ज नहीं हो रही है तो हो सकता है कि आपकी बैटरी सही हो, लेकिन अगर इनमें से कोई भी रीजन नहीं फिर भी हंड्रेड परसेंट तक चार्ज नहीं हो रहा है तो फिर टाइम आ चुका है उस बैटरी को चेंज करने का। अब नेक्स्ट, आपकी बैटरी में आपको दिक्कत आ रही है तो सबसे पहले तो आपको ये करना है कि आपके आईफोन की बैटरी को आपको कैलिब्रेट कर लेना है। अब कैलिब्रेट कैसे करना है वो वीडियो मैंने अलग से बनाया है, लिंक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब वो करने के बाद भी अगर आपकी बैटरी का परफॉर्मेंस इंप्रूव नहीं हो रहा है तो एक चांस है कि वो बैटरी आप replace करा दोगे तो उसके बाद आपको बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। अब नेक्स्ट, अगर आपके आईफोन का परफॉर्मेंस स्लो हो चुका है तो इन that case भी आपके आईफोन की बैटरी में कोई दिक्कत हो सकती है।
अब कैसे आपको चेक करना है कि आपका आईफोन का परफॉर्मेंस एक्चुअली स्लो हुआ है या नहीं हुआ है? तो नंबर वन चीज आपको जो चेक कर लेनी है that is कोई भी ऐप आप ओपन करते हो तो उसको ओपन होने में ज्यादा टाइम लग रहा है, या फिर स्क्रोलिंग करते वक्त आपको लोअर फ्रेम रेट देखने को मिल रहा है, या फिर आप एक्सपीरियंस कर रहे हो बैकलाइट डिमिंग, इतना यानी स्पीकर का वॉल्यूम कंपेरेटिवली कम हो जा रहा है by minus three dB. Next, कुछ ऐप्स में आपको ग्रेजुअल फ्रेम रेट रिडक्शन देखने को मिल रहा है, या फिर आपका Camera का जो फ्लैश है वो डिसेबल हो चुका है। एंड लास्टली जो ऐप्स बैकग्राउंड में रिफ्रेश हो रहे हैं उनको आप जब वापस ओपन कर रहे हो तो रीलोड हो रहे हैं। तो ये सब इंडिकेशंस एक स्लो परफॉर्मेंस वाले आईफोन का। एंड जैसे आपको ये एक्सपीरियंस हो रहा है उसका मतलब ये कि आईफोन की जो बैटरी है वो एक कल्प्रिट हो सकता है। लेकिन अगेन ये जरूरी नहीं है कि अगर आपका फोन स्लो हो चुका है तो वो बैटरी की वजह से हुआ है। अगर आपको ये जानना है कि आपका फोन स्लो हो गया उसके बाद आपको क्या करना चाहिए तो ये वाला वीडियो आप चेकआउट कर सकते हो। एंड ये वीडियो करने के बाद भी अगर आपका परफॉर्मेंस स्लो है तो फिर आपको बैटरी चेक करवा लेनी चाहिए। अब जैसे अपना आईफोन आप एप्पल सर्विस सेंटर के पास लेके जाओगे, सबसे पहले एक डायग्नोसिस करेगा। अब डायग्नोसिस में अगर उसको लगता है कि बैटरी सही में खराब हो चुकी है, 80% के नीचे उसकी बैटरी हेल्थ आ चुकी है, तो इन that case वो आपकी बैटरी रिप्लेस कर देंगे। लेकिन अगर उनको लगता है डायग्नोसिस में या फिर उनको कोई ऐसा स्पेसिफिक रीजन नहीं दिख रहा है उस बैटरी को रिप्लेस करने का, तो फिर वो आपको मना भी कर सकते हैं। अब से फॉर एग्जाम्पल आपने सारे चेक्स कर लिए, डायग्नोसिस भी कर लिया, अब आपको उसकी बैटरी रिप्लेस करानी है, तो बैटरी रिप्लेसमेंट की कॉस्ट जो इंडिया में, आइए वो बता देता हूं। तो आपकी एस्टिमेटेड बैटरी रिप्लेसमेंट कॉस्ट हो सकती है 6800 अगर आपके पास आईफोन एसई है, SE 2 है, SE 3, iPhone 7, 7 plus, 8 and 8 plus. And आपकी एस्टिमेटेड सर्विस कॉस्ट 8400 हो सकती है अगर आप बात करो iPhone 10, 10R, 10s, 10s Max, iPhone 11, 11 Pro, 11 Pro Max, iPhone 12, iPhone 12 mini, iPhone 12 Pro, Pro Max, 13, 13 mini, 13 Pro and 13 Pro Max. लेकिन आपकी एस्टिमेटेड बैटरी कॉस्ट 9400 हो सकती है अगर आपके पास iPhone 14 Series का कोई भी आईफोन है तो। तो इस वीडियो को रेफरेंस बना के आपका आईफोन ध्यान से चेक करिए, लेकिन उसके पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।